नमस्कार दोस्तों स्वागत करते हैं आपके अपने चैनल पर जिसका नाम है टेक वीट इवर्जी आज हम लोग बात करेंगा वाट्सप के बारे में जी हाँ वाट्सप के बहुत सारे इंट्रेस्टिंग फीचर के बारे में जो की 2018 में रिलीज हुआ लेकिंग उसके पहले थ इतना पॉपलर है कि इतना पॉपलर की 1.5 billion monthly का active user है जी हाँ आप इसका पॉपलर्टी ऐसे ही समझ सकते है कि 1.5 billion monthly user active user है तो जाहिए से बात है इतना पॉपलर जो एक messaging application है उसमें कुछ नय नय feature एंड इंक्लूट किया गया था 2018 में तो वस जो important feature थे साहध आपको मालू हो लेकिन अगर नहीं मालूम है तो इस वीडियो का मधिलियम से आप जान जाएंगे तो चलिए जानते हैं कि क्या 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 अच्छा अच्छा फीचर जो 2018 में इंक्लूड किया गया था वो है क्या तो चलिए मुद्द पहते हैं तो दोस्तों चलिए जानते हैं पहला फीचर कौन जा था पहला फीचर पी आई-पी यानि पिक्चर इन पिक्चर मोड जी हां बहुत सारे यह जो पॉपलर अप्लिकेशन था वो नहीं यह फीचर इंक्लूट कर दिया था होट स्टार यूटूब यह सबने अपना मतलब अगर कोई थर्ड पाड़ी वीडियो कुछ कॉंटेंट है जो आप देखना चाहते है विदिन दा अप्लिकेशन मतलब अप्लिकेशन में रख के ही देखना चाहते है तो यह आपको यह फीचर अबलेबल करता है मैंने एक पीप पर डेटकेटेड वीडियो मनाया था लिनवो केट प्लस का तो आप चाप चेक कर सकते हैं तो दोस्तों पी आईपी के बाद जो नेक्स जो फीचर है जो आपको मालूम होगा और जो अभी भी बीटा वर्शन में है आपको होफुली ज्यादा जनकारी नहीं मिला होगा लेकिन मैं बता देता हूं वाट्सप का ज आर परसंट टोटल एक साथ वीडियो कॉल कर सकते हैं जी हां अभी ये बीटा में है और जल्दी आप लोग को एकदम एस्टेवल वर्शन में रोल आउट हो जाएगा इसके अलावा ये विंदोस फोन के लिए बीटा में अबलेबल हो जाएगा जल्दी तो ये बहुत ही व जो वीडियो कॉलिंग अप्लिकेशन होता है उसमें एक साथ आप दो तीन आदमी के साथ वीडियो कॉल कर सकते हैं ग्रूप कॉल कर सकते हैं तो यह एक इंपोर्टेंट और मस्ट आवेटेंट जो फीचर था वह वाटसब ने इंक्लूट कर दिया है अपने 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 चलिए दोस्तों बढ़ते ही हमने नेक्स जो फीचर है उसमें दोस्तों यह जो फीचर है यह काफी इंड्रस्टिंग इसलिए था क्योंकि यहां पर यहां पर आपुछंव के एडमिन को ग्रूप से निकाल सकते हैं कि यहां एक ऐसा एक इसा फीचर जो की था dismiss of group admin, जी हाँ यहाँ यहाँ पर एक admin, दूसरे जो admin है उसको आपको हटा सकता है as a admin के लिए, और दोसरे यहाँ important बात यह है कि अगर आप किसी group admin को आप admin से हटा देते हैं लेकिन वो group का member रह सकता है, जी हाँ इसका information आपको group के information section में आपको मिल जाएगा, तो यह काफी अच्छा feature था, जैसा है कि कोई भी एक admin को हटाने के लिए बहुत problem होता था, चाहते नहीं थे इसको admin सताना क्योंकि वो unwanted numbers को add कर दे रहा, या unwanted person को add कर दे रहा बार बार, तो इस लेके यह जो problem था, यहाँ solution के लिए, यह एक अच्छा feature include किया गया, जो मुझे तो काफी है, वो है download deleted media file, जी हाँ, इस feature के द्वारा जो नया user है, उनको अगर कोई file जो delete कर गया था, यानि अपने phone से delete कर दिया था, उनको फिर से वो download कर सकते है, यह एक अच्छा जो चीज है, इसलिए मैं बोल सकता है, क्योंकि अगर आपके पास कुछ ऐसा मान लिजी एक document आया थ जो कि उस समय आपको नहीं लगा कि यह important है, but further in future आपको लगा कि उसमों कुछ information, information है important जो आपको चाहिए, तो आप उसको again download कर सकते है, क्योंकि पहले एक क्या था कि यह कोई server में store नहीं रहता था, but अभी WhatsApp के server पर यह store रहता है, जिससे आप दुबारा से उस file को एक अपने नहीं जिससे जो photo होता है, उस तरह से download कर सकते है, बताएगा आपको यह feature कैसा लाए, क्योंकि यह में दे लिए काफी important है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे समय आता है, जब आपका mobile का space खाली हो भर जाता है, तो उसको खाली करने के लिए अपने डिलीट कर देते, but इस feature के दवार है, in app video playing का, जी हाँ, इसमें facebook और instagram का जो video रहता था, आप अपने application में ही play कर सकते है, उसके लिए application switch नहीं करना होता है, यह बहुत ही अच्छा पहल है, क्योंकि आपने बहुत सारे ऐसे video share किया जाता है, जो कि WhatsApp और Instagram का होता है, जो direct आपके WhatsApp पे आता है, उसको आपको application switch करक आपके आपको देखना पड़ता है, बट अभी वही same application WhatsApp के messaging application से ही खड़े रहके आप वो video check कर सकते है, तो दोस्तों यह सब बहुत important जो feature थे, यह popular messaging app जो WhatsApp है, जिसका monthly active user 1.5 billion है, इस तिना बार मैं बोला, इसलिए कि इसको मैं बताना चाता हूँ, इतना यह active है, आपको यह messaging application जो हम लोग का आज कल daily life में बहुत use होता है, जी हाँ, यह popular होने का simple reason है, इसका UI इतना simple है, इसमें daily या कुछ-कुछ समय पर नए-ने feature include किया रहा है, इससे आपको बहुत benefit मिल रहा है, जी हाँ, हम लोग वेट करता है कि 2019 में क्या-क्यान नया feature आपको मिलता है, इस application के द करके जरूर जाएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके का फिचर में ऐसे अच्छे वीडियो कर, थैंक यू, बाबाए